नमस्कार, हमारे चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। श्री श्री गणेशाय नमः। बैसाख महात्म्य प्रथम अध्याय। समस्त संसार के मनुष्यों में उत्तम भगवान नर नारायण तथा देवी सरस्वती और श्री व्यास जी को नमस्कार करके वैशाख के महात्म्य का भाषा अनुवाद करती हूँ। सूत जी कहने लगे कि ब्रह्मा के पुत्र श्री नारद जी से राजा अम्बरीश ने पूछा कि ब्राह्मण, आपने तो सब मासों के महात्म्य सुनाए, परंतु मैंने सुना है कि वैशाख मास सब मासों में उत्तम है। सो कृपा करके आप वैशाख मास का महात्म्य विस्तार पूर्वक मुझको सुनाइए। यह मास भगवान को क्यों अधिक प्यारा है? इस मास में क्या दान करना चाहिए और इसका क्या फल है? इस मास में कौन से कर्म करने योग्य हैं और उनको करने से कौन से देवता प्रसन्न होते हैं? भगवान विष्णु को कौन से कार्य व कौन से दान प्रिय हैं और उनके फल व उद्देश्य भी कृपया विस्तार पूर्वक कहिए। भगवान का पूजन कैसे और किन वस्तुओं से करना चाहिए? नारद जी बोले, हे राजन, सब मासों का वृतांत भगवान ने लक्ष्मी से कहा था और मुझसे ब्रह्मा ने सुनाया। सब मासों में कार्तिक मास, माघ मास और वैशाख मास सबके लिए माता की रक्षा की तरह करने वाला तथा व्रत, दान, यज्ञ और तप का सार है। यह मास विद्याओं में वेद विद्या, मंत्रों में प्रणव, वृक्षों में कल्प वृक्ष, गौ में कामधेनु, नागों में शेष, पक्षियों में गरुड़, देवों में विष्णु, वर्णों में ब्राह्मण, प्रिय वस्तुओं में प्राण, मित्रों में भार्या, नदियों में गंगा, तेजस्वियों में सूर्य, शास्त्रों में चक्र, धातुओं में सुवर्ण, वैष्णवों में शिव और रत्नों में कौस्तुभमणि के समान है। भगवान की भक्ति के लिए ये मास सबसे उत्तम है। मेष राशि की संक्रांति अर्थात वैशाख मास में जो सूर्योदय से पहले स्नान करता है, उस पर भगवान लक्ष्मी सहित सदा विष्णु की कृपा बनी रहती है। जैसे अन्न से सब प्राणी मन प्रसन्न होते हैं, वैशाख मास में स्नान करने वाले तथा उनका अनुमोदन करने वाले सब पापों से मुक्त होकर वैकुंठ को जाते हैं। इस मास में सूर्योदय से पहले जो एक बार भी स्नान करके या स्नान के निमित्त एक पग भी चलता है, उसको कई एक अश्वमेध यज्ञों का फल मिलता है। या धनुष भर भी चलता है या संकल्प मात्र भी करता है, वह संसार के सब बंधनों से छूट जाता है। वैशाख मास में नगर से बाहर थोड़े से जल में भी स्नान करने से यम आज्ञा से उनके पापों का फल नष्ट हो जाता है। विष्णु भगवान वैशाख मास में सूर्योदय से छह घड़ी तक सब तीर्थों के अधिष्ठात्री देवता जल के बाहर मनुष्यों के हित के लिए ठहरते हैं, परंतु इस समय तक भी जो स्नान के लिए नहीं आते उनको श्राप देकर वह अपने धाम को चले जाते हैं। इसलिए वैशाख मास में स्नान अवश्य करना चाहिए। वैशाख महात्म्य का प्रथम अध्याय तत्सत। नमस्कार।